इज़राइल हमास जंग पर ये क्या बोल गई सोनम कपूर, सोशल मीडिया पर होने लगी तारीफ। सोनम कपूर सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। एक्ट्रेस अक्सर अहम मुद्दों पर अपने विचार रखने के लिए इस मंच का उपयोग करती हैं। उन्होंने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम पर इजराइल और फिलिस्तीन के बीच चल रही लड़ाई पर अपने विचार व्यक्त किए। उन्होंने गिगी हदीद की पोस्ट शेयर की, जिसमें यूएस सुपर मॉडल ने इसे अनुचित त्रासदी बताया। सोनम ने भी हिंसा की निंदा करते हुए लिखा कि मौत और हिंसा से कुछ नहीं होगा। सोनम कपूर ने सबसे पहले अपनी इंस्टाग्राम स्टोरीज पर इजराइल और फिलिस्तीन के बारे में गीगी हदीद की पोस्ट शेयर की। अपनी पोस्ट में गीगी हदीद, जो खुद फिलिस्तीनी मूल की हैं, उन्होंने लिखा, मेरी संवेदनाएं इस अनुचित त्रासदी से प्रभावित सभी लोगों के साथ हैं और हर दिन इस संघर्ष से निर्दोष लोगों की जान चली जाती है, जिनमें से कई बच्चे हैं। फिलिस्तीनी संघर्ष और कब्जे में जीवन के प्रति मेरे मन में गहरी सहानुभूति और शोक है। ये एक जिम्मेदारी है जिसे मैं प्रतिदिन निभाती हूँ। मैं अपने यहूदी मित्रों के प्रति ये स्पष्ट करने की जिम्मेदारी भी महसूस करती हूँ कि जैसा कि मैंने पहले भी किया है, हालांकि फिलिस्तीनियों के लिए मेरी आशाएं और सपने हैं, लेकिन उनमें से किसी में भी यहूदी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाना शामिल नहीं है। उन्होंने निर्दोष लोगों की सुरक्षा के लिए प्रार्थना की और इससे जूझ रहे सभी लोगों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की। एक दूसरी स्टोरी में सोनम ने अपने विचार साझा करते हुए लिखा कि हिंसा किसी भी चीज का समाधान नहीं हो सकती। इसके बाद उन्होंने अहिंसा को ताकतवरों का हथियार होने संबंधी महात्मा गांधी के कथन को जोड़ते हुए लिखा, हिंसा और मौत से कुछ नहीं होता, यह हमारे अंदर मौजूद किसी भी मानवता को नष्ट कर देता है। महात्मा गांधी अहिंसा ताकतवरों का हथियार है। अहिंसा और सत्य अविभाज्य है और एक दूसरे पर आधारित है। हम कभी भी इतने मजबूत नहीं हो सकते कि विचार, वचन और कर्म से पूरी तरह अहिंसक हो सके, लेकिन हमें अहिंसा को अपने लक्ष्य के रूप में रखना चाहिए और इसकी दिशा में मजबूत प्रगति करनी चाहिए। अभिनेत्री सोनम कपूर ने एक और स्टोरी शेयर की है जिसमें कहा जा रहा है, गाजा के लोगों में आधे से ज्यादा आबादी में बच्चे शामिल हैं। आपको बता दें, बॉलीवुड अभिनेत्री सोनम कपूर मजलूमों के लिए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से आवाज उठा रही हैं, जिस पर लोग उनकी सराहना कर रहे हैं। एक शख्स ने सोनम कपूर के पोस्ट को देखकर कहा, राइट विंग ट्रोल्स हमेशा इनको ट्रोल करते आए हैं, लेकिन इन्होंने हमेशा इंसानियत का साथ दिया है। एक ने लिखा, सोनम कपूर के लिए इज्जत और बढ़ गई है। एक शख्स ने लिखा है, बॉलीवुड की एकमात्र हस्ती सोनम के लिए धन्यवाद, हम आपको इसके लिए याद रखेंगे। एक शख्स ने सोनम कपूर की सराहना करते हुए लिखा, सोनम कपूर की इंस्टा स्टोरीज, आजाद फिलिस्तीन। यदि हम पर इजराइल के बच्चों के प्रति नैतिक जिम्मेदारी है तो फिलिस्तीनी बच्चों के प्रति भी हमारी वही नैतिक जिम्मेदारी है। उनके जीवन का वजन बराबर है। पूनम मिश्रा नाम के एक यूजर ने लिखा, इनके बारे में यही बात है जो इन्हें एक सच्चा इंसान बनाती है। इजराइल और फिलिस्तीन के बीच चल रही लड़ाई पर बॉलीवुड अदाकारा सोनम कपूर के इस रिएक्शन को आप कैसे देखते हैं? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहें।